बचे देखो, स्क्रेन दिख रही है येस सो, गुड मॉनिंग सो, गुड मॉनिंग गुड मॉनिग हाँ, चलो अपर शुरू कर दें, आपका क्या कर रहे सिगे सेल्फ कंसेप्ट दे बारे आसी पढ़ रहे हैं सेल्फ कंसेप्ट दा मीनिंग गहरा सारा हो गया सी, उस्तो बाद आसी इदा सोशल आस्पेक्ट भी कर लिया सिगा उस्तो बाद कल्चिरल आस्पेक्ट भी कर लिया कम्यूनिटी आस्पेक्ट भी बचे कर लिया सिगा आसी रिलीजियन आस्पेक्ट ये भी हो गया कर देखो स्क्रीन और आवाज क्लियर आ रही है देखो तो आज अपा ये खतम करा गे ठीक है ताज आपा कास्ट आस्पेक्ट करना शुरू करना है कास्ट क्या है कास्ट इंडिया केन भी डिस्क्राइब आए सिस्टम और सोचल स्टैटिपिकेशन एंडिया अपना इंडिया देख व्र्न गएनम अनू ब्राहन है जोकी प्रीसट याल्रण यह लर्न क्लास मनना जान्दा है, क्षत्रिया है, रूलर है, वारियर है, प्रॉपटी ओनर्स है, वैशिया है, जो ट्रेडर, फार्मर्स, आटेशन्स हैं, और शुद्रा है, असी सिटेड़ में इस सर्वेंट्स हैं, लेबर्स एचार तरह निया जडियां वर्न हैं अपने अ सोशल स्टाटिफिकेशन देवेचे, ब्रामवन, क्षत्रिय, वैशिय और शुद्र, आग ग्रूपप पीपल वर कंसीड़ेड़ आज बॉर्न आट वर्ना स्पीं, दा अन्टचेबल और दलित्स, इना चो एक दलित्स के डी केटेगरी यह अह डेवेल्प होई, देवर कंस अन्टचबल बने जानदा है, दा हिरर केकल ऊडर इन दा कास सिस्टम लेट्व ड्सक्रिमिनेशन, यह जड़ा कास्ट है, यह में लिए डिस्क्रिमिनेट करता है, एंड एक्स्क्लूज़न ओफ लोओर कास्ट इसदे वेच हून दा है, होनपा गल करांगे कि किस तरह caste system is a system much like western concept of racism, जिस तरह racism होंदा है, गोरे काले दा जिड़ा discrimination होंदा है, उसे तरह ही अपने समाज दे बच भी, इंडिया दे बच जिड़ा caste system है, वो एक दूसरे नों discriminate करन दे लई, या एक दूसरे तों अलग करन दे लई, आसी बर्त देया है, जिस देन आल बच्चे दे ब complex आसकदा है, दूसरा है, affect individual's perception, चिल्डन बॉर्न इं पर्टिकलर caste देवल्प देर सेल्फ कंसेप्ट फों बिगनिंग, जिस दे ग्रोव, देर racial and caste membership affect the way they perceive themselves, जिस कास्ट या बच्चा जिड़ा है, जनम लेया, जिस तरह जिस तरह बच्चा उस्दे बेच पदा है, पदा है जिस तरह अपने आपनों परसीब करता है, ओहो जिड़ा aspect आओ, change होना शुरू हो जानता है, Every caste has a particular name, through which people in society can identify it, हर caste दा अपना अपना एक नाम है, social status है समास देवेच, जिस दे नाल बच्चा अपने आपनों identify करता है, Resulted in suppression, देखो जड़ियां एह लोर कास ने उस suppress रहना काफी टाइम तक ते हुन भी उस प्रेस दिहीं है, शुद्राज और वैली हिल ट्रेटर, उना देन आल ठीक वेभार नहीं करया जान दा, बहुत ज़्यादा चुवा चूथ होंदा है कि उना पॉब्लिक प्लेस तक भी आन दी जड़ी परमिशन है, उना दे लिए अलग होंदा है सारा कोछ, ठीक है, और मैंनों दबा के रख्या गया कई कास्ट होंदा, जिए जड़ा बच्चा है उसते भी नेगटिव असर पैंदा है, इस ट्रीट्मेंट इंफ्लेंसी अइडिविजल सेल्फ परसेप्शन और सेल्फ बिलीब्स इन डिफरेंशल मेनर, इट्रीटेड़ा फासेंस अप्रेस्टीज अमंग हायर कास्ट, ने को डिस्क्रिमिनेशन हो रही है, तो हायर कास्ट मुन लग दाए के असी सब तो जादा इंपॉर्टेंट हैं, और बाकी जड़ेंगे लोगर कास्ट हैं, उन्हें जादा इंपॉर्टेंट नहीं हैं, जिस देनाल अपनी मनोपली समझ देने जड़े हायर कास्ट ने के असी ही सब तो जाला उत्तम प्वाल्टी दे व्यक्ति हैं, ते फेल्ट दाट ओल अधर कास्ट शुड कंसल्ट देम, उन्हें लग दाए कि बाकी जड़ेंगे कास्ट हैं, जड़ेंगे काम करना है, तो उन अबिलिटी और अप्वाली अश्परेंगे कास्ट देना जावाला उन्हें देनाल जड़ेंगे कास्ट हैं, जड़ेंगे कास्ट हैं, उस दा असर बच्चे दी सल्फ कंसेब्ट थे बहुण है, और उस देनाल उस बच्चा चाहे जिन्नम अर्जी इंटलिजेंट हुवे, लेकिनों जड़ा caste है उसदा आसर बच्चे दी self-concept ते बहुँ ज़ादा होंदा है उसदे जिनी मर्जी ability होबे जिना मर्जी intelligent होबे लेकिनों जड़ा caste है aspect ओफ बच्चे नों बहुँ ज़ादा affect करदा है और उसनों अगे नहीं बदन दादा कहीं बार child is daily reminded of their lower caste चाइड नों जड़ा बार बार उसे लोर कास दे बारे उसे status दे बारे दस्या जानदा है ता उसे नाल बच्चे ज़ादा है और उसा attitude जड़ा है वो negative हो जानदा है in addition to untouchability they also experience inequality and abuse by the dominant communities untouchability वाला भी point अपने करेया और्शनल क्या हुंदा है बच्चा जड़ा है को inequality मैसूस करदा है they create clouds of fear they develop emotion of anger powerlessness and sadness inability to concentrate in studies जो दे सारिया प्रॉब्लम्स हों दिया ने बच्चा अपना concentrate नहीं कर पांता बच्चे समझ आया यह सी का साथा caste aspect दोस्व अगर कोई point नहीं समझ आया था तो नेक्स अपन करांगे gender aspect gender is characterized by being man or woman वाय और गर इधा जड़ा फरक है साड़े समाज जे भी चो clearly visible है this categorization can influence a person's self concept of stereotyping job rules stereotyping job rules है ठीक है ना for example men should play football and woman should stay at home जड़े boys है हो outdoor activities कर दे है और जड़े girls ने हो indoor activities जड़ा कर देने और कर दे बीच जड़ा रहन देने इस जड़ा aspect है किस रहा हुआ है socialization of gender roles जिमें मैं केहा कि most culture socialize individuals into particular gender roles for example Indian society overtly and covertly encourages femininity among females कुडिया नूं हमेशा femininity वाले काम ही करन दे लई दे जान्दे ने उन्होंनों हमेशा यहीं गलके जान्दे कि उन्होंने यह काम करने और यह काम नहीं करने and masculinity among males which continue throughout the life span difference है male और female दा है gender roles दे वेच अपनों दिखाई जल्दा है gender stereotype है as a way gender stereotype is an example of how prescribed roles influence self-concept a common example in literature is the proposal that males perform better than females on math equations यहे research ने कहा है और literature तो आया है कि जड़े males ने हो math दे काम अच्छा कर देने than females this subsequently lower female performance देनल क्या हुंदा है females जड़ा motivation level है यह performance हो कर दी है academic domain ते और self schemas due to the performance pressure हुन बच लड़कियां ते performance pressure है उननों पता है भी लड़के जड़े यह मैर्दे भीज अच्छे कर दे नहीं इस करके उन्होंदा है importantly this effect appears to be limited to females who report a higher identification academic domain schemas next is gender expectations के जड़े साथे समाज है ओ भी बच्चयां तो gender expectations लग लग हुदिया ने boys लग हुदे ने कुणियां तो लग expectations हुदिया ने parents have huge impact on child's understanding of his or her gender the parents own thoughts on what is expected from men and women become the foundation of the child's perspective they can influence child through their instructions and their modeling parents बच्चया नूँ किस्तरा उना दा पालम पोशन कर दे हैं किस्तरा उन्हों जड़ेंस है हो उनना दे उते पालम पोशन दे वेचे जलगदा है children are taught how to behave in ways that are considered appropriate for their gender roles बच्चया नू क्या जन्दा है कि जो उना दे जेंडर रोल दे लिए appropriate होना ने उसे तरीक के देना बहेवर करना है children learn about gender roles and cultural expectations from their surroundings बच्चया अपने आले ताले तो भी शीखते ने किस्तरा उनना ने बहेवर करना है behavior modeling है the way the parents model behavior or how they act out their gender in front of their children influences the development of self-esteem and self-development perhaps a father works come home in the evening and is served dinner the daughter grows up watching her mother stay at home prepare meals and do household activities so she believes that it is appropriate role for the woman when she is a white one chances are she will grow up acting similarly when she is a white one how ever parents should not discriminate in boys and girls parents discriminate नहीं करना चाहेदा दोना नहीं काम देने चाहेदा नहीं लड़का है या लड़की है discrimination can bring great variation in the development of self-concept among the children teachers role है teacher भी बड़ा important role play कर सकता है teacher ने भी classroom दे बीच boys और girls नो differently treat नहीं करना उननों भी ब्राबबर दा मौका देना है काम करना तो उननों भी ब्राबबर समझना है teacher ने girls have positive perception during primary education but around 12 years are decrease in self-confidence primary education दे बिच ता positive perception हों दा कुडियां दा लेकिन जो तो बड़ियां हों दियां ने बारा साल दियां ता उनना ता जड़ा confidence हो काटे जानदा है observation and happenings in the surrounding take the girl to infer that the social role is secondary to that played by men जो दे इर्दगिर्द या environment दे भी surroundings दे भी हो रहा है जो देख दी है लड़की ता उसनों लगदा है कि जड़ा रोल है उस country है लड़कियां ना हो men are independent achievement oriented and financially oriented and competitive while women are interdependent, sociable or more or less moral less assertive boys have larger groups as compared to the girls girls wait for their turn to speak and easily agree with others boys are likely to threaten and dominance यह जड़ियां सारी है आपने qualities या characteristics करियां ने इना देना बच्चे दे जड़ा self-concept होना ते असर पैंदा है ते उना से गल करांगे location aspect दी जड़ा location aspect है location दा मतलब होंदा है कि एरिया जिते व्यक्ति रह रहा है जी में rural area है urban area है इस दिवारे आपा गल करांगे बच्चे सनाई दे रहा है नो समझ रहे हों जड़ा fast नहीं हो गया जड़ा fast नहीं हो गया नो सर्फ नो सर्फ नो सर्फ नो सर्फ नो सर्फ नो सर्फ जड़ा location दे बच अपा गल करांगे development of a specific set of attitudes and behavior place of living for development of a specific set of behavior dictated by the physical and cultural context for example living in metropolitan cities जड़े बड़े बड़े शैरन दे बच लोग्रान देन increases the likelihood that the individual activities will involve going to club क्लब है है या होट फैसिलीटीईइश है थेटर है उर्थे जज़धा हों देनं लेकिन ज़रा रोलर इरिया है उना-दे बचो होनके सिसलेटीज काठ थून Grow the यह आफेक कर दे विच रहना ज्यादा पसंद क्यापते नहीं अफेक्ट सेल्फ एस्टीम सर्राउंडिंग जड़ा है लिव अफेक्ट सेल्फ एस्टीम इस ब्रॉट अप इन पूर इन्वार्मेंट विदाउट गेविंग प्रॉपर अटेंचे टू में एक्सलीनियस लो सेल्फ एस्टीम अगर बच्चे नो असी होना दे मुताबिक काम करन ना दिता जावे ताम बच्चा जड़ा हैगा ओहो पिछे राजन दा है और सेल्फ एस्टीम जड़ा हैगा बच्चे आंदा नेगेटिवली एफेक्ट होंदा है अग्रैसिव बिहेवियर है विशेछ थे प्लिफ एफ्यंदेने और यह अर्योम फ樣 से फैक्टर को से ना जड़ा हिए उस्टा बिहेवियर हो जानदा है विशें को आइसूलेट थाम बच्चा. अपॉर्ब्स बिल एक्रएटबार्थालन से आप दुहाइज प्रूर्पिर अप्टन पेर गूपस तो community center, hospital, clinics, doctors, ये सारा जड़ा हैगा, ये भी location ते डिपेंड करदेने, जिदिन आल बच्चा जड़ा हैगा, वो self-worth और concept ते असर पाइनदा है, social influence है, social influence है, the concept of how traditions, customs, lifestyles, और daily practices in a locality can directly impact societal norms, these aspects of society can affect people's attitude, जिखो जड़े social influence है, किस्तरा दा tradition है, जिस community या जिस locality दे बच व्यक्ति रह रहा है, उस्तरा दा tradition, customs, values क्या है, उनना दा बच्चे दे attitude और behaviors दे असर पाइनदा है, selective migration है, इदिनल क्या हूंदा, migrate लोग कर देने, जदो, they could be considered many factors, like climate दे कारण migrate कर लन देने, friends, family, job, security दे कारण, लोग migrate, the decision लेन देने, एक जगा तो दूसरी जगा जान देने, या rural area तो urban areas दे बल जान देने, recent research indicate that people who are creative and sociable are more likely to migrate, जड़े लोग जदा social हूंदेने, creative हूंदेने, जदा migrate कर देने, than other people, ecological influence है, इसे विच क्या है, ecological influence, the idea that feature of the physical environment affect people's thoughts, feelings and behavior, for example, people who have access to clean and running water, lead drastically different lives than people who have no running water, जड़े जड़े फैसिलिटी इस अविलेबल ने, according to the locality, उना दे असर पहनदा है, उना दा, people living near green spaces have been shown to foster well-being and reduce stress, जड़े green places दे बीच जदा रहें, जड़े स्ट्रेस काट हूंदा है, जड़े रूरे दे बीच रह रहे रहा है, उना दे stress लेबल ज़्यादा हो सकता है, our residents' thoughts, feelings and behavior, all these aspects come together to influence our, जड़े भी factor अपने गाल करे हैं, जड़े भी facilities अवेलेबल ने, जड़े जड़े जो पार्क हैं, resources हैं, अवेलेबल हैं, cinemas हैं, इस सारे जड़ा हैंगा बच्चे दे, self-concept नो affect कर देने, rural students perform less well than urban students in academic achievement, जड़े rural students हैं, ओ, comparatively cut, perform कर देने, academic achievement दे भीच, as compared to the urban areas, क्योंकि urban areas दे भीच, जड़ा facilities हैं, ओ, जड़ा होंधी हैं, expenditure education level दे जड़ा होंधा है, urban areas दे भीच, urban area children have higher self-concept as compared to the rural areas, difference by location in attitude of individual parents, peers about education exists, and result in observed in differences in educational achievement of the location, बच्चे हुन अपा गल करांगे, language aspect, language दे मतलब पता ही, आपनो communication दे ली कामा दा है, कि बच्चा जड़ा हैंगा हो, कि निक तरह आच्छा बोल सक्दा है, language जड़ा develop होंधी है, तो चलो अपा language aspect दे अपा गल कर रहे हैंगे, कि बच्चे के language किस तरह अफेक्ट करता है, सब तो पहलें तो देखो language जड़ा है, बहुत ज़्यादा ज़्रूरी है, communication दे ली, मैं हूँ डिरेक्टली अपा गल कर दें, language ज़्रूरी है कि क्म्यूनिकेशन दे ली, क्योंकि जद तक आपा नो language नहीं आएगे, आपा एक दुसरे दिनाल communicate नहीं कर पामांगे, इस करके बहुत ज़्रूरी है, social relationships दे ली, social coordination है, आपा एक दुसरे दिनाल ज़्रूरी ज़्रूरी है, नेक्स है, early childhood experiences, बच्चा जड़ा हैगा, जदो early childhood experiences जड़े हुंदेने, जिसना जिनों attention मिली हुंदी है, language is developed during this period, early childhood period दे ली बिच ही language developed हुंदी, अगर उस ताइम language proper developed हो जे ता हो जे उस तो बाद ज़्रूरी ल sense of personal identity बच्चा जड़ा है, language जिनाल पन personal identity भी करदा है, जि मैं असी Punjabi बोल दे था, असी Punjabi है, Hindi बोल दे है, Hindustani है, ठीक है ना, जड़े लोह कहा हो अपने language जिनाल अपनी personal identity भी identify कर देने, अच्छा, inferiority complex भी हुंदा है, due to the language problem, मैं पन्जाब भी हांदी है, English नहीं हांदी, कोई English बोले मेरे सामने, ता inferiority complex हो सकदा है, ठीक है ना, ऐस तरहीं जड़ा है गाए लोग, the person may feel as if he or he were to say something, that he or she would be judged, उन्हों लगदा है कि जगर मैं कोई particular language नहीं बोल पान दा ता मन्हों लोग judge करनगे कि equality नहीं देनगे, या inferiority complex मांदे पेच आ जानदा है, learning is very important for learning behavior and emotions, language जड़ा हैगा हो बहुत ज़्यादा जुरूरी है for learning, आपकोई भी गल करनी है, सिखनी है ता हो language देना लिए अपका सीख दे, next है socio-economic status, या aspect, समाज दे वेचे परिवार दा, family दा, व्यक्ति दा, क्या status है, उस चीज देना भी self-concept जड़ा हैगा हो affect होंदा है, opportunities for the development, family दा जड़ा social economic status होंदा है, जी मैं हमेशा गल करता होना है, अमिताब बच्चन और अभिशेक बच्चन, ता अभिशेक बच्चन नो development opportunities automatically मिलन गया, क्योंकि जड़ी ओधी family है, और अरड़ी ओड़ा social economic status बहुत अच्छा है, बच्चे समझाया है कि नहीं है वह बला point, level of parental education है, इस देविच अपने गल करनी है कि जड़ा parents दा education level है, यह भी socio economic status नो affect करदा है, क्योंकि जड़े parents है, उनना कि पड़े होई नहीं पड़े लिए कि डॉक्टर है, पेरेंट्स या टीचर्स हैं, इनना समास देविच रुटबा है, वह affect करदा है, जबहें मैं क्या सी दोक्टर ही बनेगा है, बेटी जड़े है, दोक्टर ही बनेगी, effect of stressors है, कुछ constant stressors होंदेने, that company poverty, reduced parental involvement, style living environment, जो की affect करदेने, बच्चे दे self-esteem नो, ठीक है न, तरही जड़े है का सी हो, self-concept है, जड़ा, socio economic status है, जड़ा affect करदा है, बच्चे दे, self-concept है, यह होना पगल क दी, इसाड़ा last aspect है, कि parents की ना पड़े लिखे रहे हैं, अगर parents पड़े लिखे हैं, ता उस दा बच्चे बहुँ ज़्यादा असर हुंदा है, education of the parents दा, अगर parents पड़े लिखे हैं, parents educated हैं, better understanding of the psychology of the child, अगर parents पड़े लिखे हैं, ता ओहो बच्चे दी psychology नो अच्छी तरह समझनगे, अगर नो parents नहीं पड़े लिखे, ता उन्होंनों पड़े लिखे हैं, ता उन्होंनों पते नहीं हुएगा, कि बच्चे दी क्या nutritious food देना है, बच्चे दी किस दा growth and development हो दिया है, तो उन्होंनों इस चीज़ दे बारे पता नहीं हुएगा, तो इसका कि parents दा about your children's abilities, interests, academic performance, कहीं बार ना parents अपने बच्चे दे बलीफ ही नहीं कर दे, उन्होंनों लग दे नहीं कि मेरे बच्चे दो कुछ आन्दा है कि नहीं आन्दा है, बच्चा जिड़ा आगा 99% लई जाएगा, लेकर parents भी उसनों डांटी जानगे कि तनों कुछ नहीं आता, इस त adolescent parents failure to play a role as a driving force to the self-concept, मालों बच्चा कीसी कम नूँ कर रहा है लेकिन बच्चा fail हो गया, पहली बार नहीं उन्हों successfully कर पाया, तब parents ने उते बच्चे नूँ demontivate नहीं करना है, parents ने उते बच्चे नू motivating force, driving force बनना है, तांकि जड़ा उसा जड़ा self-concept हो अची तना, develop हो parents दा positive role play करना, बच्चे दी growth and development दे बच्च बहुत जादा important होंदा है, ability to guide, अगर parents पड़े लिखे हैं तांफे parents बच्चे नूँ guide कर सकते हैं, बहुत सारी है situation आप बच्चे दे सामने इसरानी आंधिया ने, जना दे बच्चे नूँ जरूरत होंदी है guidance दी, क्योंकि जड parents नूँ guidance देनी है जो दो बच्चा किसे मुसीबत दे बच्चे होंदा हो, ताहीं दे सकते हैं अगर parents ने हो, पड़े लिखे ने, next assistance in doing home assignments, parents पड़े लिखे है ता फिर जड़े स्कूल को कम मिला है, बच्चे नूँ help करनगे बच्चे दी, अगर नहीं पड़े लिखे ता फ parental support है, parents ने हर जगा, हर टाइम ते बच्चे दी support करना है, चाहे बच्चा successful हो रहा है, चाहे बच्चा fail हो रहा है, failure दे नाल भी एक lesson बच्चे नूँ मिलदा है, जो की बच्चे दी self-concept नूँ affect करदा है, और थे parents दी support दा होना, parents security दा होना, बच्चे नूँ emotionally बहुत जाद affect करदा है, personality type of personality, yeah, बच्चा नहीं पड़ता ता ना पड़े, अपने यह थे parents दे support दा मतलब यहागा, कि अगर बच्चा नहीं पड़ रहा, तो parents ने देखना हैगा, कि बच्चा क्यों नहीं पड़ रहा, क्या कारन है उससे ना पड़ना, क्या कमी है, parents ने उसनों motivate करना है, यह नहीं हैगा, कि बच्चा नहीं पड़ रहे हो दी कटाई करने शुरू कर दो, ठीक है ना, ऐसरा नहीं करना है, parents नहीं देखना है कभी क्यों नहीं पड़ पा रहा, कि थे कमी है, उदा school ठीक नहीं है, या उनुका अरदा महाल ठीक नहीं में रहा, बच्चा ठीक है, एस नहीं सीख पांदा, है ना, तो उना सारे कारना नो study करना है, उते अपने ते आन देना है, बच्चे समझाया, योगिता, हाँ, परसनलिटी टाइप आप आप पेरेंट्स है, अगर बच्चे जड़ी हैं, इंट्रोबर्ट हैं, है ना, and they never mingle with people, क्योंकि उना दे बच्च को Harmonious interaction, like triadic family interaction, जिसे बेचे जड़े social relations है, mother, father और बच्चे दे बहुत अच्छे हुंदेने, एक दुसे ना related हुंदेने, सारी और अच्छा interaction कर देने, दुसी तरफ है, एक दुसे ना अच्छी तरह अच्छी तरह गलबत नहीं कर दे, हो style हुंदेने, ता इना सारे आंदा दोनों कम करके, mother और father दोनों कम करके आंदेने, stressful work हो सकता है, जिते हो कम कर रहे नों से महौल ठीक नहीं हो साथ, ओधी tension हो कर रहे आंदेने, और का राके फिर बच्चे ते हो अपना जड़ा गुसा है, और दार दनेने, जिसे दिनल बच्चा जड़ा हैगा, वो negatively influence हुंदा रिवाड और पुनिश्मेंट भी बहुड जयादा ज़रूरी है, बच्चे नूं रिवाड और पुनिश्मेंट किस्तरा दा देना है अपने, हर गलते अपने बच्चे नूं reward नहीं देना और हर गलते अपने बच्चे नूं punishment भी नहीं देनी है, जड़े bright students हो देने हैं सान achieving students होंदेने उन्हानों अपने punishment देके भी अपने ठीक करया जा सकता है और reward देके भी motivate करया जा सकता है कि बच्चा next time हो अच्छा वदिया गल करे अचीव करे educated parents provide high quality reading material जड़े educated parents होंदेने हो बच्चानों reading material जड़ा है वो अच्छा दे सकते ने बच्चे experiences बच्चे नो नहीं दे पांदे where they can succeed जित्धे की बच्चा जड़ा हैगा अपनी जिंद्गी दे बच्चेस्फुल हो सके and they can also not provide new challenges for their harmonious development और बच्चे नो ऐस्टाने challenges एस्टाने situations भी नहीं दे पांदे जिससे बच्चा जड़ा हैगा हो harmonious development या आर्राउं development बच्चे दी हो सके मचे इस दिन आज साड़ा जड़ा है topic है self concept वाला ओ खतम हो गया